करिए अपने माता पिता के सपने को साकार, हो जाइए तैयार mts की परीक्षा पर करने के लिए करारा प्रहार।
करिए संपूर्ण तैयारी SSC adda247 के साथ, जहां पर होगी कॉन्सेप्ट के साथ ट्रिक्स की भरमार।
तो जुड़ना ना भूलें हमारे साथ 23 मार्च से लगातार 1 बजे से शाम 5 बजे तक SSC adda247 YouTube channel पर।
गुड इवनिंग, सत श्री अकाल, राधे राधे। मैं मनोज शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं SSC adda247 YouTube channel पर। आप सभी सुरक्षित होंगे, मजे में होंगे और अपनी स्टडी को अब आपने और 5 गुना कर दिया होगा। बोले सर 5 गुना क्यों कर दिया होगा? भैया जिसको मैं बड़ी बेसब्री से इंतजार था कि यार कब हमारे पास mts की वैकेंसी आएगी, कब आएगी, ऐसा क्यों, कोई रीजन? बोले रीजन क्या होता है यार, जब हम छोटे होते हैं ना, बड़ा सोचते हैं यार हमारे पास एक जॉब होनी चाहिए। क्या होना चाहिए? एक जॉब होनी चाहिए। और जब एक जॉब मतलब करते हैं यार, प्राइवेट जॉब हर कोई करता है, लेकिन वो आनंद नहीं आता है। बोलते रहे गवर्नमेंट जॉब। तो यार सोचो 10वें पास, मतलब कि जब हम 18 साल की एज में होते तो एक हम ख्वाब नहीं देखते, उसको हम हासिल कर सकते हैं। ख्वाब अलग देखना है, लेकिन किसी चीज को प्राप्त कर लेना अलग है। और वो मौका अब आ गया है कर कुछ है दिखाने का। तो मेरे भैया 10वीं पास जिन्होंने मात्र और मात्र, मैं बोलूं भैया 10वीं 10th पास कर रखी है, वो एक अब गवर्नमेंट जॉब ले सकते हैं। और ले नहीं सकते लेंगे जो मेरे भैया दोस्त, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, बस अपनी स्टडी को बहुत अच्छे से करना है। अब आगे की तरफ आ जाओ, हमारे पास क्या-क्या किस-किस टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चंस आएंगे, ये सबसे बड़ी बात होती है कि हम तैयारी तो करते हैं लेकिन हमें ये नहीं पता रहता है कि हमें मेरे भैया कौन-कौन से हमारे किस-किस टॉपिक से आएंगे। तो इधर मेरी बात को यहां से अच्छे से समझने की कोशिश करना। देखो मेरे भैया, एलजेब्रा से एक क्वेश्चन आएगा, एवरेज से हमारे 2 क्वेश्चंस करीब आएंगे, और हमारे पास स्टैटिक्स से एक और ज्योमेट्री से एक पूछ सकता है एक, इंटरेस्ट 2, मेंसुरेशन 1, नंबर सिस्टम 1, परसेंटेज 1, प्रॉफिट एंड लॉस 1 या 2। ये वैरायटीज है कि इतना आ सकते हैं, ये मैं कंफर्म नहीं है भैया, 1 2 इधर उधर हो जाता है। सिंप्लीफिकेशन के 3 क्वेश्चंस, टाइम एंड वर्क के 2 क्वेश्चंस, और मेरे भैया इसके 1 या 2, बार ग्राफ के 1 या 2 क्वेश्चंस। हमारा जो कह रहे थे कि भैया कितने तारीख को फॉर्म ऑनलाइन होगा, तो 22 तारीख से हमारे, मतलब कल से ही हमारे फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट हो गए। और ये कब तक चलेंगे भैया? 30/4 तक चलेंगे। और जो हमारे पास ये सभी के सभी आप देख सकते हो ऑनलाइन आप कब फॉर्म फिल कर सकते हो, सभी की सभी हमारी नोटिफिकेशन आपके सामने इंफॉर्मेशन है, ठीक है।
ग्रुप डी वाली भी होगी, वो रात को 11 बजे क्लास होगी। और हमारे पास एज लिमिट देख लो 18 से 25 साल, ये जनरल की है। उसके बाद आपको क्या क्या एज में रिलेक्शन मिले हुए, एससी एसटी वालों के लिए 5 साल, ओबीसी वालों के लिए 3 साल, पीडब्ल्यूटी 10 साल और ये मेरे भैया 13 साल। ये सभी के सभी आप देख सकते हो। इसके बाद आ जाओ, हमारी ये बुक्स है जो कहते हैं सर तैयारी हम स्टार्टिंग से ही करना चाहते हैं और साथ में बुक्स के क्लास फ्री होंगी। हाँ ये बिल्कुल क्लास फ्री होंगी, लेकिन मेरे दोस्त एक बार ना ज्यादा से ज्यादा पहले वीडियो को शेयर मार दो फटाफट से। तो ये हमारी बुक्स है, आप देख सकते हो सभी के सभी। अब हमें क्या करना है, इधर आप एक बात को समझना, ये मार्च में हमारे चैप्टर स्टार्ट हो रहे हैं और अप्रैल तक हम चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि हमारी सभी एक बार क्या हो जाएगी कंप्लीट तैयारी हो जाएगी, सभी चैप्टर को हम देख लेंगे। फिर हम मॉक टेस्ट देंगे भैया कंप्लीट, उसके बाद रिवीजन पेपर जो हमारे पास प्रीवियस पेपर जो भी है, जितने भी प्रीवियस पेपर क्वेश्चन है, फिर हमारा जुलाई में mts का एग्जाम है ही है। आज हमारे भगत सिंह मेरे भाई देख रहे हो, आज ये 23 मार्च 1931 ये पूरा भगत सिंह के बारे में हमने यहां लिखाया हुआ है। चलो अब हम अपनी बात को स्टार्ट करेंगे यहां से। अब मेरी बात को यहां से समझना, किस किस टाइप के कुछ क्वेश्चंस आते हैं उसकी बात करते हैं। चलो आ जाओ फटाफट से यार। अब अब मैंने बता दिया किस किस टॉपिक से कितना आएगा, चैप्टर वाइज कल से स्टार्ट करा दूंगा नंबर सिस्टम के साथ, लेकिन आज हम ऐसे क्वेश्चंस देखेंगे जहां से क्वेश्चंस आते ही आते, जो बार बार हम देखते हैं अच्छा यार ये हमसे नहीं होगा, वो क्यों नहीं होगा भाई, आप भी तो पढ़ रहे हो ना, कह दो उनसे जो आपकी हार, हार का देखते हैं उनसे कह दो अब हम जीत के आएंगे। हाँ यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री में यार, एक बार जल्दी से जल्दी आ जाओ और इसका आंसर एक बार देखेंगे। और ये क्वेश्चन सभी के सभी ना आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में आए हुए सभी के सभी क्वेश्चन है। मुझे लगा कि एक बार आपसे उन क्वेश्चनों के बारे में इंट्रोडक्शन करा दें जो हम जानते तो हैं लेकिन कर नहीं पाते। तो देखो मिस मेरे भैया सत्यम जी बहुत बढ़िया, अवजीत जी, प्रदीप बहुत बढ़िया आंसर दे रहे सभी के सभी तीन। एक बार मेरे भाई जल्दी से जल्दी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दे। मेरे भाई देखो क्या कह रहा है ये मेरे भाई सिक्स है। अच्छा इसके ऐसे जब ये एक बात ध्यान रखना, यहां पर इन्फाइनाइटिव तक दे रखा हो। आज सभी उन कंडीशनों के बारे में बात करेंगे, किसके बारे में करेंगे भैया बात आज, उन सभी कंडीशनों के बारे में जो कि आपके पास इन्फाइनाइटिव दे रखा होगा, कहीं कहीं अनंत तक नहीं दे रखा होगा। इन्फाइनाइटिव का कुछ और मतलब नहीं होता है, इन्फाइनाइटिव का मतलब होता है अनंत। तो छह के ऐसे फैक्टर करो कि जिसका डिफरेंस एक आ जाए। तो कहोगे सर छह, अरे भैया भैया तीन दूनी छह, तीन दूनी छह, ऐसे फैक्टर करो कि जिसका अंतर एक आ जाए। तो जब कभी भी सीरीज प्लस में चल रही होगी तो बड़ा वाला होगा और सीरीज माइनस में होगी तो किसका होगा, छोटा वाला। तो जल्दी बताओ क्या आएगा इसका आंसर, तीन।
टॉपिक वाइज भी कराऊंगा आपके लिए कल से, लेकिन पहले ये तो जान लो कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आते हैं। आज उन सभी के बारे में बता दूं आपसे। तुम्हें लगता है ना मैथ से डर, तो समझ तो लो कि मैथ का डर कैसे निकालना है आपको। तीन, बहुत बढ़िया मेरे भाई। चलो इसका बताओ फिर जल्दी से, जिन दोस्तों का अभी नहीं आया आंसर उन सभी का आंसर आ जाना चाहिए। बिल्कुल चैप्टर वाइज एकदम ना टॉपिक वाइज क्लियर कर देंगे, बिल्कुल टॉपिक वाइज क्लियर। आज मैंने जो उठाई है ना ये सभी के सभी, जैसे एक सीरीज वाले क्वेश्चन आते हैं, बोले यार सर सीरीज के क्वेश्चंस कर तो लेते हैं, बट यार हमें कंफ्यूजन यही रहता है कहां पर इन्फिनेटिव आएगा कहां नहीं आएगा। उन सभी के बारे में आज आपको यह देख लेना कि आज ही आप इस क्लास से एक नंबर पक्का करके ले जाओगे, इंट्रोडक्शन में ही आप एक नंबर पक्का करके ले जाओगे और खुद अपने आप में महसूस करोगे कि हाँ यार हम कुछ कर सकते हैं। चार, डर लगता है ना मैथ से, भैया डर बिल्कुल निकाल दो अब मैथ्स का। यार एक बार बताओ, वीडियो को शेयर नहीं मारोगे, खुद ही भला करोगे क्या अपना? है खुद ही भला करना चाहते हो आप अपना? है गलत बात है मेरे भाई ये। फटाफट से यार वीडियो को शेयर मार दो। कर भला तो होगा भला, ये कहावत आपने सुनी होगी। तो सिलेक्शन आपको भी लेना है और दूसरों को भी दिलाना है। तो देखो 12 प्लस 12 प्लस 12, अच्छा कहां तक भैया बताओ यार, कहां तक चल रहा है? इन्फिनेटिव तक। बहुत बढ़िया आंसर जिनका चार दिया, बस कुछ नहीं करना। अच्छा यार 12 के ऐसे फैक्टर करो कि जिसका अंतर एक आ जाए। बोले सर 12 के फैक्टर होता है तीन चौक बारह, अच्छा जिसका अंतर एक आ जाए बस, तो इसका मतलब सीरीज प्लस में चल रही है तो बड़ा वाला आंसर, सीरीज माइनस में चल रही है तो छोटा वाला आंसर। जब सीरीज प्लस में है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, चार, इसका बिल्कुल सही सही आंसर आ जाएगा। यार फटाफट से एक बार मेरे भाई वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें। गुड इवनिंग राज भैया, कोई बात नहीं, शिवजी कह रहे हैं आज पहली क्लास है, मुझे पता है कि पहली क्लास में आज इसको आप अच्छे से अभी और बढ़ा दोगे आप, ऐसा नहीं है कि नहीं भैया, जितने मेरे दोस्त हैं ना यार उतने लाइक भी कर दो। ये तो हमें पता है कि आपसे लगाव कितना है, इसको तो आप तुरंत अभी बढ़ा दोगे मात्र एक मिनट के बाद। जितने भी दोस्त दिखाई दे रहे हैं इसका चार गुना दिखाई देंगे, ये मैं जानता हूं, क्योंकि हर दोस्त अब अपने मतलब शेयर कर देगा। ये तो हमारा आपका लगाव है भाई। चलो इसका आंसर क्या हो गया, चार हो गया। आज रास्ता बना लिया है तो कल मंजिल भी आएगी। अरे हौसले से भरी कोशिश एक दिन जरूर रंग लेके आएगी। तो ये जरूर रंग कब लेके आ जाएगी? जुलाई के अंदर ही भैया, जुलाई के अंदर ही आपके पास रंग लेके आ जाएगी, क्योंकि हमारा एग्जाम जुलाई के अंदर है। तो एक बार यार दोस्त फटाफट से कल से हम नंबर सिस्टम भी स्टार्ट कर देंगे।
इसका आंसर बताओ, इसके बाद फिर मैं टॉपिक चेंज कर दूंगा। टॉपिक का मतलब जो हम सीरीज में ना एक बार हम क्वेश्चन समझते तो हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हमसे दिक्कत होती रहती है। उस दिक्कत को आप अपने दिमाग से निकाल देना आज के बाद। फटाफट से ऐसे आ जाओ, फ्री क्लासेस है ये सभी की सभी। इसका आंसर क्या होगा? 4 से 5 डेली फ्री क्लास चलेगी मैथ्स की। नो आंसर। यार कितना बढ़िया दे रहे हैं सभी के सभी मेरे भाई, चाहे वो समाज जी हो, सिंगर जी हो, कृष्णा जी हो, ईशानी, सत्यम, बहुत बढ़िया मेरे भाई। यार एक बार वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर नहीं कर सकते हो हैं? फटाफट आओ। देखो 72 के ऐसे फैक्टर करो कि मेरे भैया के जिसका अंतर एक आ जाए, तो 8 नेम बहत्तर, 8 नेम बहत्तर, इनका अंतर एक आ जाना चाहिए। सीरीज किसमें चल रही है? सीरीज मतलब जो ये साइन आ रहा है यहां पर, किसका आ रहा है? प्लस का। जब प्लस का आ रहा होगा तो बड़ा वाला और माइनस में आ रहा होगा तो छोटा वाला। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा मेरे भैया? 9 हो जाएगा। अरे पहली क्लास से तो क्या हुआ, क्या हम नंबर 1 पक्का नहीं करके ले जाएंगे? अरे कहते हैं ना, अभी तो यार तुम गुड़िया छोटी हो, क्या करोगे, अभी तो तुम 10th पास की है, अभी तुम 18 साल की हमारी बिटिया हो। लेकिन बिटिया ने कहा क्या तुम मुझे बिटिया समझती हो, लेकिन मैं इस बार एक जॉब लेके दिखाऊंगी। जो कहते हैं कि तुम इस छोटी उम्र में क्या कर सकती हो, हमने कहा कि एक हम जॉब ले सकते हैं। तो ऐसा ही क्या कहते हैं हमारी तरफ अलीगढ़ में, अरे लल्ला तू क्या करेगा अभी तो, तू है, तू तो अभी 18 साल का हुआ है। कह दो ना उनसे 18 साल के हुए तो हमारी गवर्नमेंट भी कह देती है कि आप जॉब ले सकते हो। तो इस बार mts बार, तो ये मत सोचना कि ये आप सोचो यार अच्छा नहीं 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 ये नहीं कर सकते, सब कर सकते हो। जो आपने आज तक नहीं सोचा वो कर सकते हो, बस आपके अंदर एक हुनर होना चाहिए। और यदि उस दिन आप अपने हुनर को जान गए तो आपको इस हिंदुस्तान के अंदर ये मनोज शर्मा क्या आपको, आपको कोई भी ये बात कह सकता है कि यार आपको कोई हरा नहीं सकता है। बस आपके अंदर वो जज्बा होना चाहिए, वो जज्बात होना चाहिए कि यार तुम mts की बात कर रहे हो, हम अभी तो mts ले लेते, लेकिन जब हमारी एज 21 हो जाएगी या 20 साल हो जाएगी, जब हम सीएचएसएल भी निकाल देंगे, उसके बाद सीजीएल की भी जॉब लेंगे, क्योंकि अभी हम 10th पास है। बस एक बार अपनी एक जॉब तो ले लो। तो एक देख लो कितने बढ़िया आंसर दे रहे हो। क्या जिसका आंसर एक आ रहा है उनका कौन सिलेक्शन रोक सकता है? यार आपके अंदर तो बस क्या है, आपको तो वो एनर्जी है आपके अंदर। यदि मैं कहूंगा कि आपको 12 घंटे पढ़ना है तो डेली 12 घंटे पढ़ सकते हो, लेकिन सही रास्ता आपको कोई दिखाने वाला नहीं है। अब सही रास्ता पर दिखाने के लिए आपको लगता है कि मैथ्स से डर, तो यार डेली 4 से 5 जोड़ सकते हो और अपना सिलेक्शन इस बार ही ले सकते हो, अगली बार के लिए पेंडिंग नहीं। चलो आ जाओ यार, क्या आएगा? अंडर रूट दो माइनस अंडर रूट दो माइनस डॉट डॉट डॉट। ये बात ध्यान रखना, इन्फाइनेटिव है कि नहीं, अपने दिमाग में इस बात को रख लेना कि यार इन्फाइनेटिव है कि नहीं। चलो दो की बात करी ना यार, चलो पहली बार पढ़ रहे हो ना मैथ्स, कोई बात नहीं, अरे डर निकाल दो, हमने भी पहली बार पढ़ा होगा कभी। दो एकन दो, दो एकन दो, अच्छा अच्छा चलो इसका डिफरेंस तो एक आ गया, आया कि नहीं आया? बोले जी जी। अच्छा माइनस में सीरीज चल रही है प्लस में? बोले सर माइनस में सीरीज चल रही है। जब सीरीज माइनस में चल रही है तो छोटा वाला और सीरीज प्लस में चल रही है तो बड़ा वाला। आंसर आ जाएगा एक। बोले सर एक क्यों, एक क्यों? क्योंकि माइनस में है सीरीज, किसमें है? माइनस में। इसके बाद अपनी बात को तुरंत चेंज कर देंगे। हौसले के तरकस में कोशिश का वो तीर जिंदा रख, हार जाओ चाहे जिंदगी में सब सब कुछ, मगर फिर से जीतने की एक उम्मीद रख। तो तुम्हें कौन हरा सकता है यार, तुम्हें हरा कौन सकता है? तुम्हें तो कोई नहीं हरा सकता। बस आपको तो आपके अंदर इतनी एनर्जी है यार कि बस आपका सिलेक्शन कोई रोक ही नहीं सकता है। अच्छा चलो आज सीरीज के ना मैंने सोचा यार ना अपने दोस्तों को एक नंबर ही पक्का करा दूं। बोले इंट्रोडक्शन तो है ही है, लेकिन एक नंबर पक्का करके ले जाओ। कहीं जाते हैं तो बाबा के भी दरबार में जाते हैं और पैसा नहीं चढ़ाते, सोचते हैं प्रसाद तो मिल ही जाएगा, भगवान हमें कुछ दे देगा। तो इसका मतलब कि जब तुम आए हो ना तो एक नंबर पक्का करके ले जाओ मेरे भाई। इन्फाइनेटिव नहीं होगा तो इसके बारे में भी आ रहा है ना ये सभी के सभी, टेंशन को ले रहे हो। इसका आंसर क्या होगा? इसका answer under root five under root five dot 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 infinite. अब कोई साइन नहीं है, केवल under root five under root five under root five under five dot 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 infinite. यार एक बार मेरे दोस्त वीडियो को शेयर मार दो, ये आपकी बहुत ज्यादा गलत बात है। नहीं आपको लगता है कि आपको अपना ही भला करना है यार, है ये गलत है बात, मेरे लिए तो सही नहीं है। मैं सोचता हूं कि जितने दोस्त ज्यादा होंगे ना कंपटीशन उतना मजबूत होता है। अब जितना मजबूत तुम बन जाओगे उतना ही सिलेक्शन और हमारे पास नजदीक आ जाएगा। पांच, बहुत जबरदस्त आंसर। देखो जब कभी भी ऐसे सीरीज में आ रहा हो और कोई भी साइन नहीं दे रहा हो, अब ये कैसे आएगा कैसे करेंगे तो ये तो हम कल से बात करेंगे ही करेंगे, हम बिल्कुल मतलब चैप्टर वाइज स्टार्ट करेंगे कॉन्सेप्ट के साथ, नंबर सिस्टम के साथ। बट आज आप ये जान लो कि इस टाइप के क्वेश्चंस आ जाएंगे तो हम कैसे कर पाएंगे, क्या हम उनको एग्जाम के अंदर छोड़ के आ जाएंगे? हमारे पास बस एक बात याद रखना, जब अंडर रूट में चीजें चल रही हो और कहां तक, इन्फाइनाइटिव तक, जो सीरीज देता है वही उसका आंसर हो जाता है। बोलो इसका आंसर किसी को निकालने में दिक्कत आई? पांच। अमित जी बहुत बढ़िया आंसर मेरे भैया, निशा जी, प्रिंस जी, अरविंद जी, हरिपाल जी। लेकिन यार एक बात मेरी बात समझ लो सगुन जी, प्रवीण जी, यार यदि आपको भाई से लगाव है और लगता है कि आपका भाई दिन और रात में आपके लिए मेहनत करता है और करेगा भी, आपको मैं ये वायदा दिला सकता हूं कि इस बार mts का सिलेक्शन आप मेरे भैया लेके रहोगे, फाइनल तक लेके रहोगे।
मैथ्स की क्या मैं हर चैप, हर की, हर सब्जेक्ट की गारंटी ले सकता हूं। बस एक बार मेहनत करनी है ना, वो जज्बात है उसको रखना है हमें अच्छे से यार, टेंशन नहीं लेना है बस। टेंशन तो उनको दे दो यार अब कि जो आपका सिलेक्शन होने से जो रोकने के लिए आ रहे हो, क्योंकि अब आपके पास नोटिफिकेशन आ गया, अब तो आप पढ़ने भी लग गए आज से, तो यार सोच रहे होंगे अरे यार इसका सिलेक्शन नहीं हो जाए तो उनसे दूर हो जाना जो आपका ये सोच रहे हो सिलेक्शन ना हो, समझ रहे हो, उनको पहले दूर कर देना आप। चलो इसका आंसर बताओ फटाफट से। ये हमारे दोस्त ना कम से कम 40% इसको गलत करके आते थे, कम से कम 40%, जबकि 100% में से 100% सही होने वाला क्वेश्चन है। इसमें तो कुछ है ही नहीं। बस एक बात ध्यान रखना, क्या इन्फाइनाइटिव तक है कि नहीं यार, इन्फाइनाइटिव तक है या नहीं, तो है इन्फाइनाइटिव तक तो आंसर बगैर देखे क्या दे दोगे, सी। और अभिषेक जी, अंजलि जी, संतु जी, पंकज, रवि, अंकित, लोकेश, सोनू, साक्षी, मेरे भाई बहुत बढ़िया यार, जबरदस्त। लेकिन यार एक बार ना मेरे दोस्त यार वीडियो को शेयर मार दो फटाफट से भाई के लिए। अब देखो यार मेरी बहन या मेरे भाई इस बार दोस्त सब एग्जाम को क्लियर करेंगे और इस बार आपसे मिठाई मुझे खानी है भैया। मैं हर किसी का सिलेक्शन होना है। जिस व्यक्ति ने उम्मीद खो दी हो वो जीवन में कुछ हासिल नहीं कर सकता। अरे इसलिए अपनी उम्मीदों को जिंदा रख और आगे बढ़ते रहे। कौन कहता है तेरा mts क्लियर नहीं होगा? mts भी मिलेगा और इसके बाद तुम आगे भी अपने लक्ष्य को प्राप्त करोगे। तुम देखते हो ना जो आईएएस बनते हैं, कोई दिल्ली पुलिस का कांस्टेबल, कोई mts क्लियर किया हुआ, लेकिन उनके मन में क्या होता है, उनके मन में एक जुनून होता है यार कि मैं ये कर सकता हूं, मैं ये कर सकती हूं। बट उन वो कभी ये नहीं हटते, पीछे हटते हो, वो आगे की तरफ मूव करते हैं और आगे की तरफ इतनी मेहनत करते हुए चलते हैं कि उनको वो सफलता एक दिन हासिल हो जाती है और वो अब सफलता आपके पास होगी। ये डेमो आपके लिए क्लास है, लेकिन मेरे लिए आज से ही क्लास ये स्टार्ट हो चुकी है, क्योंकि मैंने तो अपने मन में ठान लिया है कि यार तुम्हें सिलेक्शन दिलाना है। लेकिन मेरे दोस्त इतना तुम लाइव कम चल रहे हो, ये मेरे से थोड़ा सा ना रुका नहीं जा रहा यार। समझो आपके पास ये मौका आ गया है mts का, लेकिन तुम वीडियो को शेयर नहीं मार रहे हो। चलो बहुत बढ़िया, 7 आंसर। जब आपके पास दिखाई दिया, अब आपके पास under root seven, under root seven, dot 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 infinitive तक, तो आंसर आ गया 7 बगैर देखे हुए। चलो अब एक बात दे दें, ऐसा क्वेश्चन जो आपको थोड़ा सा गड़बड़ी लगेगी, बोलो कहते हैं तो सर कितने रो कितने हमारे दोस्त ऐसे तैयार हैं कि क्वेश्चंस ऐसा ही लगेगा लेकिन आंसर गलत दे देंगे। एक बार हैंड अप कर दो, कितने दोस्त तैयार हैं यार अब हमारे साथ ऐसे, यार बता दो यार, है तैयार है ना पक्का?
बिल्कुल मैथ्स नहीं आती, लेकिन मैथ्स आना आपको स्टार्ट हो जाएगा और एकदम ना अपने मैथ्स में तो आप इतना स्ट्रांग हो जाएंगे, अपने आप ही लगेगा कि यार अब सिलेक्शन हमारा दूर नहीं है। अब ये कहीं ना कहीं क्वेश्चन दिया, अब इसका आंसर हमारे कितने दोस्त दे पाएंगे, अब देख लो यार। अब कहीं ना कहीं एक बार मन में लग रहा होगा ओ यार ये कैसे होगा, अब इसका आंसर तीन देने लग जाएंगे, लेकिन तीन मत दे देना भाई, पहले ही आपको एक चेतावनी दे देते ना, बोले यार अच्छा इससे दूर हट जाओ, बोले तीन नहीं आना चाहिए। लेकिन एक बार यार दोस्त इसका आंसर क्या आएगा, कोई मेरा दोस्त एक बार बता सकता है फटाफट से? तीन वाले बिल्कुल गलत है, पहले से ही कह दिया लो तीन आएगा नहीं। अब बोलो और क्या दे दे, बोले तीन आंसर नहीं आएगा। बोले क्यों नहीं आएगा सर, आपने तो भी बताया था तीन इसका आंसर आएगा है। जब मैंने बोला था जब यहां पर एक इनफाइनाइटिव दे रखा हो, क्या दे रखा हो, इनफाइनाइटिव दे रखा हो, अनंत तक दे रखा हो, तब आप इसका आंसर तीन दे सकते थे, लेकिन अब आप तीन नहीं दे पाओगे। मेरे दोस्त एक बार ना यार वीडियो को फटाफट से उठाओ और कहां पटक दो, अपने स्टेटसों पर, अपने हर जगह। यार अब तो आपके पास टेंथ पास का इतना मौका आ गया, इतना अच्छा, मतलब ये अपॉर्चुनिटी सोचो कितने लकी दोस्त होते हैं जिनको बड़े एक समय बाद यार मिलती है। किसी किसी दोस्त के पास तो ऐसा होता है जिसकी एज ओवर एज हो जाती है यार, जिनके पास कभी पैसा ही नहीं होता है। चलो जिनके पास पहले तो ऑफलाइन ही कोचिंग होती थी, अब तो adda247 भैया आपको फ्री में क्लास प्रोवाइड करा रहा है, कोई पैसा भी नहीं ले रहा है, और हर सब्जेक्ट की, मैथ्स छोड़ो हर सब्जेक्ट की है मेरे भाई। लेकिन फटाफट से यार एक बार वीडियो को फटाफट से शेयर मार दो। चलो देखो अब क्या करेंगे, जब कभी भी इनफाइनाइटिव तक नहीं दे रखा हो फिर क्या करेंगे, समझ लो और सुन लो, अपने दिमाग में एक बात बैठाओ, बात बैठाओ, मेरी बात समझो ढंग से, सुनो बात। स्क्वायर रूट है, स्क्वायर रूट है तो इसका मुझे स्क्वायर करना पड़ेगा यार, जब स्क्वायर रूट हटेगा, यस या नो, स्क्वायर रूट है तो स्क्वायर रूट हटाने के लिए मुझे स्क्वायर करना पड़ेगा, तो स्क्वायर करना पड़ेगा तो इसका मतलब स्क्वायर करेंगे तो टू की पावर ही होगा। अब देखो कितनी बार आया यहां पर, एक दो तीन बार आ रहा है, कितनी बार आ रहा है, तीन बार आ रहा है, तो बस टू की पावर थ्री स्क्वायर करेंगे, मतलब टू की पावर जितनी बार अंडर रूट आ रहा है, एक दो तीन बार आ रहा है, तो टू की पावर थ्री क्या होता है, एट होता है। अरे टू की पावर थ्री का मतलब दो दूनी चार, चार दूनी आठ, बस जो आठ आ रहा है ना इससे एक कम लिखना है ऊपर, इससे एक कम, आठ से एक कम सात। बेस क्या है, बेस का मतलब क्या दे रखा है अंडर रूट में, तीन दे रखा है, तो बस तीन की पावर सात बटे आठ, और यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट। मेरे दोस्त बहुत ज्यादा यहां से आपकी गलतियां हो जाती हैं, लेकिन मैं वो गलती नहीं चाहूंगा कि आप इस अब गलती को कर दो।
मेरे साथ तुमने अपने मनोज शर्मा दोस्त पर विश्वास किया है ना, अपने भाई पर विश्वास किया है, तो यार तुमसे एग्जाम को मैं कैसे गलती हो जाने दूंगा। यही तो तुम्हें मैं समझाना चाह रहा हूं कि हमारे दोस्त कितना सी आंसर दे रहे हैं, कितना डी दे रहे हैं, कितना ए बी दे रहे हैं। तो छोटी छोटी मिस्टेक ना ये हमको एग्जाम से बाहर करा देती है, और उन्हीं आज मिस्टेकों को आपको समझा रहा हूं। तो मैंने क्या समझाया, बात समझो समझो समझो। अच्छा यार कितनी बार दे रहा है, अंडर रूट दे रहा है, टू की पावर देखो स्क्वायर रूट है, स्क्वायर रूट स्क्वायर हटाना है, तो टू कितनी बार आ रहा है, स्क्वायर रूट तीन बार आ रहा है, तो टू की पावर थ्री, टू की पावर थ्री का मतलब क्या होता है, आठ होता है। अरे कैसे, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, तो इसका मतलब आठ से एक कम सा, तीन है बेस, तो तीन की पावर सात बटे आठ। सपने और लक्ष्य में एक ही अंतर है, सपने के लिए बिना मेहनत की नींद नहीं, नींद चाहिए और लक्ष्य के लिए बिना नींद की मेहनत चाहिए। तो हमेशा मेहनत आपको अच्छे से करनी है, मेहनत अच्छे से करनी है। चलो एक बार इसका आंसर फिर बता दो, समझ गए तो सेम क्वेश्चन है, दो ही क्यों लिया, टू की पावर इसलिए ली क्योंकि इसका स्क्वायर रूट है और मुझे स्क्वायर रूट हटाना है। बात समझो मेरे दोस्त, स्क्वायर रूट है और स्क्वायर रूट जब भी हट सकता है जब हम उसका स्क्वायर करेंगे। इसका मेरे भैया बिल्कुल नाम ले लिया दीपक जी मेरे भैया, सतोष जी मेरे भैया, हरजीत जी, नवीश जी, इतेश जी, नेहा खान जी, काजल शर्मा जी। लेकिन ना यार आप लोग मेरे दोस्त वीडियो को शेयर नहीं मार रहे हो, ये आपकी बहुत ज्यादा ठीक है, आप चलो क्या कहें, लेकिन लाइक कितने हैं आपके साथ एक बात बताना, जितने दोस्त हमारे देख रहे हैं क्या उन्होंने लाइक किया है उतना है? आपका क्या जाना है, ऐसे अंगूठा करना है ना ऊपर। मुझे क्या मोटिवेट चाहिए, मैं आपको फ्री में क्लासेस दे रहा हूं और आप कहोगे ना मनोज शर्मा सर आपको डेली बारह घंटे क्लास देनी है, तो बारह घंटे क्लास दूंगा आपके लिए मैं, बट आपसे मुझे सिलेक्शन लेना है और इस बार सिलेक्शन आपको दिला के रहूंगा मैं। चलो देखो कितनी बार आया है, under root five, under root five. देखो इन्फाइनाइटिव नहीं है, इन्फाइनाइटिव नहीं है तो स्क्वायर रूट हटाओगे, स्क्वायर रूट हटाओगे तो स्क्वायर करना पड़ेगा। कितनी बार आया स्क्वायर रूट, एक दो तीन चार बार आया है, या समझ लो पांच कितनी बार आया, एक दो तीन चार बार आया है, तो टू की पावर फोर, और टू की पावर फोर क्या होता है, सोलह होता है। सोलह से एक कम ऊपर लिख दो पंद्रह, बेस क्या है, बेस पांच है, तो पांच की पावर पंद्रह बटे सोलह, इसका क्या हो जाएगा, लो इसका आंसर आ गया मेरे भैया ऑप्शन डी करेक्ट। बताओ बात सही आई कि नहीं आई? अब तो नहीं होना चाहिए भैया गलत। बिल्कुल अमित जी मैंने आपका भी नाम ले लिया और आपका बिल्कुल मुझे एग्जाम में यह भी पता है क्या क्या चीजें किस किस टॉपिक से आती हैं, मैंने सभी बातें आपको बताई। और आपके लिए मैं आपसे पहले ही कह दे रहा हूं कि मेरे भाई कल से नंबर सिस्टम भी स्टार्ट करा दूंगा, तो ये आपके मन में बहुत ज्यादा घबराहट हो रही होगी सर इनको हम कैसे करेंगे। तो बात इतनी समझ में आ गई ना मेरे हर दोस्त को ऑप्शन डी वाले, तो फटाफट से बता दो इसका आंसर गलत नहीं हो जाना चाहिए। और इसका मैं नब्बे परसेंट आंसर मेरे दोस्त गलत दे के आए थे, नब्बे परसेंटों ने दोस्तों ने इसका गलत आंसर दिया था, लेकिन मैं चाहता हूं उस नब्बे परसेंट में आपको नहीं आना है। सर एक और क्वेश्चन करा दीजिए, लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद फिर मैं उस टाइप के और क्वेश्चन लूंगा अलग से, बस आपको समझा देता हूं आज, आ जाएगा समझ में, बिल्कुल टेंशन मत लो, समझ में आपको चीजें आ रही हैं। लेकिन मेरे दोस्त एक बार ना यार फटाफट से इस वीडियो को लो और शेयर मार दो फटाफट से, और लाइकों की संख्या को भी मेरे भैया थोड़ा सा बढ़ा दे फटाफट से यार, क्योंकि अब आपके पास वो मौका आ गया है कर कुछ दिखाने का। तो पहले तो आपके पास ये रहता था अरे सर नोटिफिकेशन नहीं आया, क्या करें अब, तो करें क्या, अब तो आपके सामने सीधे सीधे है भैया। जुलाई मात्र मात्र तीन महीने बीच में, जो हमारे ऐसे दोस्त होंगे जो पहली बार स्टार्टिंग कर रहे होंगे, और ऑप्शन डी करेक्ट, दिल से सैल्यूट मेरे भाई। आप सोचो कि आप अभी मेरी क्लास मात्र और मात्र 20 मिनट ली है और आप मेरे हर क्वेश्चंस का आंसर दे पा रहे हो, तो सोचो कि यदि आप मेरे साथ तीन महीने जुड़ गए तो आपसे mts का क्या, आपसे कोई सा भी एग्जाम का ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा जो आपसे बच के चला जाएगा। आपकी सब आंखों के सामने वो क्वेश्चंस आ जाएंगे जो आप देखना चाहते हो। लेकिन यार एक बार फटाफट से मेरे दोस्तों से यही अनुरोध है कि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को सही आंसर करें और समझने की कोशिश करें, क्योंकि कहा जाता है ना यार, सामने खड़ी मंजिल इंगत से मैं बुलाती है और मेहनत करने वालों के माथे पे तिलक लगाती है। तो वही वक्त आ गया है। अरे मेरे दोस्तों, अब गांव में पता क्या बोलते हैं, अरे लला तू अठारह साल का है, तू क्या कर सकता है अभी, कह दो मम्मी पापा मैं बड़ी हो गया हूं, मैं बड़ी हो गई हूं, मैं जॉब लेके मानूंगी। तो आ जाओ यार, टू की पावर कितनी बार आ रहा है अंडर रूट, एक दो तीन बार, तो टू की पावर थ्री, टू की पावर थ्री का मतलब क्या है मेरे भैया, एट। अच्छा इससे एक कम सात, बेस क्या है एक्स, तो एक्स की पावर सात बटे आठ, एक्स की पावर सात बटे आठ, इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही सही आंसर आ जाएगा। बात मेरे भाई बिल्कुल सही आंसर। जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं वही अक्सर कर मंजिल पर पहुंचते हैं। आपको पता है कि आपकी काबिलियत इतनी है कि आप अपने आप में मजबूत है, तो आपको कौन गिरा सकता है मेरे भैया, आपका सिलेक्शन है। अब देखो हमारे मन में एक तीन चीजों के टाइप के क्वेश्चन बताए। जब हमारे पास इन्फाइनाइटिव दे रखा हो, जब इन्फाइनाइटिव नहीं दे रखा हो, और जब हमारे पास कोई सीरीज ही नहीं दे रखी हो, तो यार फिर क्या करेंगे, तो घबराते क्यों हो। मैं मानता हूं ऐसे हमारे दोस्त बहुत होंगे इस क्वेश्चन को पीछे से करते होंगे सॉल्व, लेकिन मैं कहता हूं पीछे से सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। आज एक ऐसा ट्रिक बताने के लिए जा रहा हूं, मात्र और मात्र दो सेकंड के अंदर क्वेश्चन बता दें। बोलो यार, बोलो बता दें।
देखो अब हमारे दोस्त ऐसे बहुत होंगे जो इस क्वेश्चन को पीछे से सॉल्व करेंगे, सात छत्तीस छह नहीं, साइन किसका चल रहा है, प्लस का, तो इसका मतलब इससे आगे कुछ जुड़ेगा जरूर। तो पांच से आगे परफेक्ट स्क्वायर रूट किसका होता है, पांच से आगे परफेक्ट स्क्वायर रूट, पांच से आगे नौ का होता है परफेक्ट स्क्वायर रूट, किसका, तीन का, क्योंकि पांच के बाद में ना छह किसी का होता है स्क्वायर रूट, सात नौ, नौ होता है ना, और नौ किसका होता है, तीन का होता है। मैंने तो आंख बंद करी और इसका आंसर तीन लगा दिया। अब यार मैंने तो पीछे भी नहीं चेक किया कि है क्या आखिरकार, कितना बड़ा दे रखा है, लेकिन तीन आंसर दिखा दिया। लेकिन मुझे तो थोड़ा संतुष्टि चाहिए ना, मेरे हर दोस्त को भी संतुष्टि चाहिए कि यार आया तो आया कैसे आंसर इसका तीन। चलो आज का अभी आंसर दिखा देते हैं आपको। कहते हैं ना साक्षात के लिए प्रमाण की जरूरत क्या होती है, लेकिन देख लो यार तुम्हारे सामने है मेरे दोस्त mts वालों, आ जाओ। अच्छा दिल पे हाथ रखो और कहो कि स्क्वायर रूट के अंदर स्क्वायर रूट है। उनचास किसका स्क्वायर रूट होता है? बोले बोले सर सात का। उनतीस और सात किसका होता है भैया? छत्तीस, और छत्तीस का स्क्वायर रूट छह। उन्नीस और छह पच्चीस, पच्चीस किसका होता है? पांच का। ग्यारह और पांच सोलह, सोलह किसका होता है? चार का। और पांच और चार नौ, नौ किसका होता है? तीन का। बोलो तीन आया कि नहीं आया? बताओ यार, अब बताओ। ये आप इतना टाइम लगाते हो ना, देखो एग्जाम को क्लियर करना बहुत बड़ी बात नहीं होती है, सबसे बड़ी बात होती है मेरे भैया टाइम को मैनेज करना, टाइम को मैनेज करना। जो यदि हमारे इसको टाइम को मैनेज करना सीख गए ना तो हमारी बात बन जाएगी यार। और वो मैनेज कब कर सकते हैं हम? जब हमसे कॉन्सेप्ट के साथ हमें वो कॉन्सेप्ट आने चाहिए जो आ जाना चाहिए। लेकिन अभी आपके मन में एक डाउट आ रहा होगा कि सर आपने तो बात गलत बता दी, मैं दे दूं ऐसा क्वेश्चन एक? चलो आ जाओ फटाफट से। अब आपके मन में एक डाउट आ गया होगा, मुझे पता है कि अब आपके मन में एक डाउट आया होगा कि सर हमें पीछे से तो चलो चेक नहीं करना था, लेकिन आठ से आगे क्या आएगा? तो एक बात बताओ, उसमें गलती मेरी नहीं है। जब आठ से आगे नौ होता है और नौ का स्क्वायर रूट तीन होता है और ऑप्शन में ही नहीं है, तो नौ से आगे अगला भी तो एक स्क्वायर रूट बनता होगा किसी का। क्या किसका बनता भैया नौ से आगे स्क्वायर रूट? बताओ मेरे दोस्त, बताओ शेखर जी, संदीप भैया बताओ। नौ से आगे सोलह का होता है ना, और सोलह का मुझे यहां पर चार दे रखा है तो मैं चार भी तो आंसर लगा सकता हूं, चार भी तो लगा सकता हूं या नहीं लगा सकता? यार दोस्त एक बात ना, यदि आपको दिल से भाई पे लग रहा है कि आपका भाई आपके लिए वो क्वेश्चंस लेके आया है जो इस बार तुम्हारा सिलेक्शन क्लियर होगा ही होगा, मैं ये नहीं कह रहा हो सकता है, होगा। जब हम इतना पॉजिटिव है ना, आपको हमेशा पॉजिटिव रहना यार। और जब हमारे अंदर देखो आपने सोचा होगा, एक बात बताता हूं, मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। यदि आप अपने मन से हार गए ना तो आपको कोई उठा नहीं सकता है, और यदि आप अपने मन से जीते हुए हो तो आपको कोई हरा नहीं सकता है।
तो समझ लेना 9 से अगला स्क्वायर रूट 9 होता है, लेकिन 9 नहीं है, 9 का स्क्वायर रूट यहां पर 3 नहीं दे रखा है, तो उससे अगला तो दे रखा है, और अगला क्या दे रखा है मेरे भैया? 16। 16 किसका होता है? 4 का, तो मैं इसका आंसर 4 लगा दूंगा। बन गई मेरी बात। नहीं देखना चाहते पीछे से देख लो। एक सौ उनहत्तर किसका होता है? 13 का। 108 और 13 121, 121 किसका होता है? 11 का। 38 और 11 49 किसका होता है? 7 का। अच्छा सात, सत्तावन और सात चौसठ किसका होता है? 8 का। और 8 और 8 16 है भैया, 4। बोलो हाँ जी मेरे दोस्तों, mts वालों 4 आया कि नहीं आया? तो फटाफट से लास्ट एक ऐसा क्वेश्चन और उसका आंसर आप बताओगे। मंजिल भी जिद्दी है, रास्ते भी जिद्दी है, देखते हैं कल क्या होगा, और हौसले भी जिद्दी है। तो अब तो mts की हमारी इतनी लड़ाई है यार, आर पार। बोले क्या होगा, या तो mts में हम लेके ही रहेंगे इस बार सिलेक्शन, देखते हैं कितना हमारा हौसले में दम है। तो यार हमारे, मैं जानता हूं कि जितने मेरे दोस्त हैं ना, उनके हौसलों में बहुत दम है। लेकिन दोस्त एक बार लाइक भी कर दे मेरे दोस्त, जितने हमारे साथ देख रहे हैं वीडियो को, वो लाइक भी एक बार कर दे मेरे दोस्त फटाफट से यार। अच्छा देखो सेम क्वेश्चन है यार, सेम क्वेश्चन है, और ये मत सोचना कि इससे प्लस का साइन है तो आगे कुछ जुड़ के ही आएगा। तो 4 से अगला क्या आएगा? परफेक्ट स्क्वायर रूट। चलो यार मैंने बता दिया ना, बस ऐसा एक कॉन्सेप्ट, सच सच बताना, इस दिल पे हाथ रखे। ऐसे हमारे साथ बहुत से दोस्त होंगे जो पहली बार भी पढ़ रहे होंगे, और ऐसे बहुत से दोस्त होंगे जो कि पहले भी पढ़ चुके होंगे। ये कहीं कॉन्सेप्ट समझाता आपने आज से पहले, है कभी पढ़ा था ऐसा कॉन्सेप्ट? नहीं पढ़ा था। तो यही तो आपको टाइम मैनेज वाला दोस्त आएंगे। और यार दिल से सल्यूट यार, 4 आंसर गजब। क्या बात करूं मैं निशा जी की, या जसपाल भैया की बात करूं, या तुलसी जी की बात करूं, या निर्मल जी की बात करूं, या संकेत जी की बात करूं, लेकिन यार मेरे दोस्त एक बार फटाफट से फटाफट और रफ्तार के साथ कमेंट आने चाहिए सभी दोस्तों के। 1000 हमारे साथ लाइव और हजारों के कम से कम आने चाहिए। अब देख लो ये 1000 है कि नहीं, आप तुरंत इनको करा दो, ये आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। अब समझाना मेरा काम है, लेकिन आपको अपने दोस्त के लिए क्या कर सकते हो आप, क्या अपने व्हाट्सएप पे लगा सकते हो, या अपने टेलीग्राम चैनल पे, या अपने इंस्टाग्राम पे भी शेयर कर सकते हो, ये आप जानते हो यार। मैं तो नहीं कह सकता ना, क्योंकि आपको लगेगा कि सर यार सर का बेनिफिट है, मेरा क्या भैया, मैं तो ज्यादा से ज्यादा चाहता हूं सिलेक्शन हो, हर घर में एक उजाला आए और इस बार mts का दीपक जलाए, मैं ये चाहता हूं और मेरा कर्तव्य है और मैं दिला के रहूंगा। ये सत्यता है और इस बात मैं मंच पर अड्डा के पर कहता हूं, और हर मैं अपने दोस्त से भी कहूंगा कि तुम इस बार मेरे साथ मिलके तो देखो 4 से 5 ना, एक महीने के बाद मैथ्स का आपको जादू ही बना दिया ना, तब आप बात करते हैं हम मैथ्स में मेरे भैया आपको खुद लगेगा। 4 देख लो, डेली क्लास होगी, 4 बता दिया आपने आंसर, और आंसर 4 ही आएगा, क्योंकि 4 से अगला स्क्वायर रूट 9 होता है और 9 का 3 नहीं दे रखा है तो 16 होता है। अब देख लो कैसे, ये किसका होगा, 100 का, और ये 144 किसका होता है? 12 का। और 12 और 4 16, 16 किसका होता है? 4 का। आंसर 4 ही आ गया ना, ऑप्शन ए करेक्ट ही आ गया ना। बड़ा लग रहा होगा कि सर आपने तो बड़ा ये छोटा करा दिया ना। चलो चलो इसके बाद एक और क्वेश्चन देखते हैं। इन्होंने ये क्वेश्चंस, एक सेकंड रुक जाइए, चलो आ जाओ। चलो ये भी हमारे मन में बहुत ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं कि सर चतुर्थ अनुपात क्या होता है, तृतीय अनुपात क्या होता है, 0.2, 0.12 तथा 0.3, चतुर्थ अनुपात तृतीय अनुपात कैसे निकालते हैं। अब मैं सभी इनके कॉन्सेप्ट बता देता हूं एवरेज के। अब यार तृतीय अनुपात को लेके हम बहुत ज्यादा टेंशन में रहते हैं, तृतीय अनुपात को लेके बहुत ज्यादा टेंशन में लेते हैं। तो अब मेरी बात समझ लेना, तृतीय अनुपात और चतुर्थ अनुपात वाले तो मेरे भाई बिल्कुल बात को आप समझ लो अपने दिमाग में। जब कभी भी हमसे चतुर्थ अनुपात पूछे 0.2, 0.12, 0. अच्छा ये पॉइंट का पता क्यों लिया? क्योंकि हमारे दोस्त ना पॉइंट की वजह से घबरा जाते हैं। डेली क्लास लूंगा यूट्यूब पर, आपसे कह रहा हूं, ये मेरा प्रॉमिस है, और चैप्टर के साथ भी लूंगा। अब देख लेना, अब देखो 0.25, 0.2, अब इसका मतलब आज पॉइंट के लिए आप भूल जाना अपने दिमाग में से, पॉइंट का डर निकाल देना आज। 0.3 फोर्थ अनुपात क्या होगा मुझे नहीं पता, मैंने एक्स मान लिया, फोर्थ अनुपात क्या होगा। चलो मेरे भैया देखना, पहले का चौथे से गुणा और दूसरे का तीसरे से गुणा, पहले का चौथे से गुणा और दूसरे का तीसरे से गुणा। तो एक बात समझना, ये पहला 0.12 और 0.3 अपॉन 0.2। अभी पॉइंट को आप भूल जाओ कि तुम्हारे अंदर कोई पॉइंट का डर भी है, पॉइंट को तुम भूल जाओ। मैं नहीं कह रहा तुम पॉइंट को याद रखो, अपना उस तरीका से याद करो, पॉइंट है ही नहीं। तो दो छह बारह, छह तिया अठारह, इसका आंसर अभी नहीं होगा। अच्छा आप देखो पॉइंट का यूज कैसे करते हैं, कितने अंक बाद पॉइंट है, एक दो तीन, यहां एक अंक बाद, यहां दो अंक बाद, तीन अंक बाद पॉइंट हो गया। यहां पर कितने अंक बाद है, एक अंक बाद, ऊपर तीन अंक बाद पॉइंट, नीचे एक अंक बाद पॉइंट। तो तीन के पास में एक जाएगा, ऊपर तीन अंक बाद पॉइंट है, नीचे एक अंक बाद, तीन में से एक जाएगा तो दो अंक बाद पॉइंट लगा दो और आपकी बात बन जाएगी। इस बात को दिमाग में रख लेना। और मैंने एक क्वेश्चन क्यों दिया, मुझे पता है कि मेरे दोस्त इसका आंसर निकाल सकते थे, लेकिन कहीं ना कहीं उनको पॉइंट की गड़बड़ी होती है, वो पॉइंट को लेके बहुत ज्यादा टेंशन में रहते। तो भैया पॉइंट को लेके आप बिल्कुल भी टेंशन में ना लें और पॉइंट का अपने दिमाग से डर को निकाल दें।
बस मेरा मकसद इस क्वेश्चन को कराना था पॉइंट को लेके। तो अब मेरी बात समझते हो, पहले का चौथे से गुणा, दूसरे का तीसरे से, जीरो पॉइंट देख लो, जीरो पॉइंट ये टू और जीरो पॉइंट ये वाला, तो ये दूसरे का तीसरे से गुणा जीरो पॉइंट वन टू और zero point three upon zero point two. अच्छा देखो, या इसका डायरेक्ट गुणा लगा सकते हो trick, B into C upon A, B into C upon A direct trick होती है चतुर्थ अनुपात की। बोले सर कैसे, ये है ए, ये है बी और ये है सी, तो B into C zero point one two गुणा zero point three upon zero point two. अरे बोलो बात बनी कि नहीं बनी बताओ। तो इससे भी डायरेक्ट कर सकते हो। अब एक बड़ी हंसी वाली बात आई यार, मध्य समानुपात पूछ ले तो, मध्य समानुपात चतुर्थ अनुपात भी बता दिया। देख लो दो क्वेश्चनों के माध्यम से पूरे एवरेज को खत्म कर दिया मैंने, दो क्वेश्चनों के माध्यम से। चतुर्थ अनुपात भी पूछ लिया और मध्य अनुपात भी, और वो छोटे वाले नहीं बड़े वाले क्वेश्चंस, बड़े वाले, समझ रहे हो? अरे भैया बड़े बड़े, अरे यार मध्य समानुपात पॉइंट में, बोले सर पॉइंट से तो हमें डर लगता है। नहीं नहीं यार हम नहीं जाएंगे पॉइंट के पास में। अरे भैया जितना जिससे तुम डरोगे ना उतना ही तुम्हारे पास वो भयभीत हो जाएगा, तो डरते क्यों हो? एक बार रखो ना आगे पैर, है? जब रण लिया है कि mts पार करेंगे तो अब तो ये हमें करनी है मेहनत, अब तो हम डट ही नहीं सकते, रुक ही नहीं सकते। तो बस मेहनत को यार बरकरार रखना है और इतनी मेहनत करनी है कि आपको, कि मेरे भाई घर वाले आपसे खुद कहे ना, यार लल्ला इतना तू पढ़ रहा है, तुझे ऐसा कौन सी जड़ी बूटी मिल गई है। तो घर वालों से कह दो पिताजी मेरे पास तीन महीने का भूत सवार हो चुका है, मुझे इस बार अप्रैल में मेरा, अप्रैल नहीं जुलाई में मेरा क्या है मेरे भैया एग्जाम है, और मैं इस बार पार करके रहूंगी, और पार करने के बाद पिताजी तुम्हारे सपनों को साकार करूंगी। मैं अपने लिए नहीं पढ़ सकती, तुम मेरे लिए मत पढ़ो, लेकिन अपने माँ बाप के लिए तो पढ़ो। आपके माँ बाप आपके लिए पैसा खर्च करते हैं मेरे दोस्त, वो रात भर आप सोचो कि खेत में कोई पानी लगाता है, कोई कुछ करता है, वो अपने लिए अपने शौकों को मार देते हैं, लेकिन आपके शौकों को पूरा कराते हैं। तो यार कभी दिल से हाथ रख के कभी सोचना कि आप मेरे लिए मत पढ़ो, मनोज शर्मा सर के लिए बिल्कुल मत पढ़ो, मनोज शर्मा सर की बात मत मानो, आप अपनी भी मत मानो, लेकिन अपने माँ बाप की तो मान लो, जिन्होंने आपको पाला पोसा और जिनके सपनों के लिए आप लड़ रहे हो। चलो आ जाओ। जब कभी मध्य समान बात पूछे ना तो बस एक ट्रिक याद रखना, under root A into B. जैसे उसकी ट्रिक थी बी इंटू सी। देखो जब कभी भी क्या पूछे मध्य समानुपात क्या है, तो देख लो मेरे भैया अंडर रूट 3.6 मल्टीप्लाई 0.9। मैंने कहा था ना पॉइंट का डर निकाल दो, पॉइंट है ही नहीं, अपने दिमाग में रख लो, पॉइंट है ही नहीं। तो देखो थ्री पॉइंट ये छत्तीस का कितना होता है, छह होता है मेरे भैया, और नौ का कितना होता है, तीन होता है, तो छह तिया अठारह। छत्तीस किसका स्क्वायर रूट होता है भैया, छह का होता है, और नौ किसका होता है, तीन का होता है। अच्छा देखो कितने अंक बाद पॉइंट है, ये बात देखो, एक और एक कितने अंक बाद पॉइंट है भैया, दो अंक बाद पॉइंट है। जब स्क्वायर रूट में दो अंक बाद पॉइंट है तो बाहर कितने अंक बाद पॉइंट लगेगा बताइए, बताइए दोस्त। स्क्वायर रूट में दो अंक बाद पॉइंट है तो बाहर एक अंक बाद ही पॉइंट लगेगा, क्योंकि अंदर का मतलब किसी भी का दो बार आएगा तो बाहर एक अंक बाद लगेगा पॉइंट, तो 1.8 इसका क्या हो जाएगा सही सही आंसर। चलो मेरे भैया, मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, जरा तू कोशिश तो कर, तेरे ख्वाब बदल जाएंगे मेरे दोस्त, तू एक बार कोशिश करके तो देख। चलो ये क्वेश्चंस इतने आते हैं, अब मैं कह रहा हूं कि आपको देखने में थोड़ा डर लग रहा होगा, पक्का डर लग रहा होगा, लेकिन डरना नहीं है मेरे दोस्त, डर के आगे जीत है, डर के आगे जीत है। इस क्वेश्चंस को देखना जरा, केवल आज जो मेरा मकसद है ना आपको ये दिखाने का मकसद है कि यार हमसे बड़े-बड़े क्वेश्चंस आते हैं लेकिन हम उन्हें छोटे से रूप में कर सकते, लेकिन हम डरते रहते हैं। जब तक हम डरेंगे तो तब तक हमारे पास वो चीज हैवी रहेगी। और इसका आंसर कैसे निकाल सकते हैं, इसका एक बार देखोगे आप आंसर देख लो मेरे भैया। एक पुस्तक विक्रेता एक किताब को 20% हानि पर बेचता है, यदि वह किताब को 108 रुपए अधिक पर बेचता तो 30% का लाभ होता, किताब का क्रय मूल्य ज्ञात करो। ये क्वेश्चन आपके पास बहुत ज्यादा बनता है, इसके लिए एक ट्रिक याद रखना, आ जाओ, और कैसे करते हैं ये तो मैं आपको बताऊंगा ही बाद में। 20% की हानि माइनस के लिए, हानि के लिए, और 30% का लाभ। जब बस एक बात याद रखना, जब वो इतने पर बेचता है, इतना अधिक पर बेच देता है तो इतने का लाभ होता है। जब ऐसे कभी क्वेश्चन आए ना तो ध्यान रखना, जब लाभ और हानि हो तो प्लस माइनस हो तो दोनों को जोड़ देना। यदि यहां पर दोनों जगह लाभ लाभ हो रहा है तो घटा देना, हानि हानि हो रही है तो घटा देना, लेकिन लाभ और प्लस हो रहा है मतलब हानि और लाभ हो रहा है तो दोनों को जोड़ देना। 30 और 20 कितना होता है 50, 50% नहीं, कितने रुपए अधिक में, 108 में, तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी 108 बटे 50, परसेंटेज निकालना है मल्टीप्लाई 100, 50 दूनी 100, 8 दूनी 16, 2 एकन 2, 216 इसका क्या हो जाएगा सही आंसर, ऑप्शन ए करेक्ट।
मुझे पता था रितेश जी, अंकित जी, नीरज जी, बहुत बढ़िया मेरे भैया, धामजे जी, काकू जी, प्रियंका जी, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हो आप सभी के सभी मेरे दोस्त। लेकिन एक बात समझे, मैंने कैसे कर दिया, इतना बड़ा क्वेश्चन मात्र एक लाइन के अंदर तोड़ दिया। इतने परसेंट की हानि हो रही है, इतने का लाभ हो रहा है, कुछ भी दे, हानि हानि लाभ लाभ कुछ भी दे, वाला वाला आपको नहीं सब मतलब। लेकिन ये बात ध्यान दो, माइनस बीस प्लस तीस, पचास परसेंट, पचास परसेंट नहीं एक सौ आठ, तो एक की वैल्यू एक सौ आठ बटे पचास, परसेंटेज निकालना मल्टीप्लाई हंड्रेड, पचास दूनी सौ, एक सौ आठ इंटू दो कितना हो जाएगा दो सौ सोलह। सेम क्वेश्चन एक और देता हूं, कोई नामुमकिन सी बात को मुमकिन करके देख, खुद पहचान लेगा जमाना, भीड़ से तू अलग करके देख, या तू अलग चल के देख। मेरे दोस्त mts की तैयारी तुम्हारे बहुत दोस्त करेंगे, लेकिन आप क्या उनसे अलग करते हो, ये आपकी एक पहचान बनेगी। और ये पहचान कौन बना सकता है? सिर्फ और सिर्फ आप बना सकते हो, सिर्फ और सिर्फ आप। आपके अलावा कोई भी ऐसा नहीं है। जो भी दोस्त हमारे फेस टू फेस बैच में ज्वाइन करना चाहेंगे तो mts का बाई थ्री सेवन वन कोड लगा के अठहत्तर परसेंट ऑफ के साथ आज ही बैच ले सकते हैं। तो कल के लिए नहीं देखना है, मेहनत आज ही करनी है। और सेम क्वेश्चन दिया और इसका आंसर फटाफट से बता दो यार। सेम क्वेश्चन दिया है, यहां पर मायना हानि और यहां पर लाभ, एक सौ आठ रुपया अधिक मिल रहा है। फिर भी कहोगे सर एक सौ आठ रुपये दे दिया आपने तो फिर है क्या सनमना जी, अंशिका जी बहुत बढ़िया। फ्रैक्शन के भी कल क्वेश्चन बताएंगे, टेंशन नहीं लेना, बस ना अच्छे से मेहनत करनी है। एक बार तुम अपने भाई पे विश्वास करके देखो, ज्यादा नहीं कह रहा, आप मेरे साथ एक हफ्ते पढ़ के देखो, आपको लगे मेरे से विश्वास है कि हाँ एक हफ्ते में आप अपने मैथ्स को इंक्रीज कर पाए हो, जिस लेवल पर आपका मैथ्स था और आज उससे आप अपने और अच्छे लेवल पर लेके आ गए हो, तब तो आप मेरे से बात कर सकते हो। आपको लगता है कि नहीं सर हम आपके साथ जुड़े और हमें कुछ भी बेनिफिट नहीं हुआ, तो आप इसी कमेंट बॉक्स में बता देना कि सर आपने क्या कहा था। तो मतलब मैं आपसे यही कहता हूं कि बस वन वीक आप मेरे साथ जुड़ के देखो, ज्यादा भी बात नहीं कह रहा हूं मैं आपसे। आपको खुद अपने मैथ्स के अंदर ना मजबूती नजर आने लग जाएगी, आपको इतना इंटरेस्ट आने लग जाएगा। और हम कोई भी बहुत वो नहीं, एक मजे मजे में सभी चीजों को करेंगे आराम से एकदम। कहते हैं ना यार, ये भी नहीं पता चलेगा एक घंटा कब गया आपका, देख लो। अब चलो बड़ा क्वेश्चन लग रहा है ना, दिमाग से निकाल दो इस बात को, निकालो चलो देखो यार, दिमाग से निकाल दो बड़ा क्वेश्चन। एक पुस्तक विक्रेता दस परसेंट की हानि, सोच रहे होंगे सर टेन परसेंट पास, हम टेंथ पास है, आपने तो अभी से इतना लंबा क्वेश्चन दिया, देख लो इतना बड़ा क्वेश्चन को कैसे हम उड़ा रहे हैं। फिर एक सौ आठ रुपया देख में दस परसेंट लाभ, चलो अच्छा दस परसेंट की हानि माइनस के दस परसेंट, और दस परसेंट का लाभ माइनस लाभ और हानि तो हम जोड़ देंगे, दस और दस बीस परसेंट। कितने रुपए अधिक? एक सौ आठ रुपए अधिक। एक की वैल्यू निकालो एक सौ आठ बटा बीस, क्योंकि बट्टे में आ जाएगा, परसेंटेज निकालना है, मल्टीप्लाई हंड्रेड, बीस पंजे सौ, एक सौ आठ गुणा पांच, आठ पंचालीस, पांच एकन पांच। बोलो आंसर आ गया पांच सौ चालीस। आया कि नहीं आया? रंजन जी का, प्रियंका जी का, सुषमा जी का, अतुल जी का, बहुत बढ़िया। नितेश जी, सोनू जी, क्या बात है मेरे भैया। इंडियन जी, सृष्टि जी, चंदा मामा, बहुत बढ़िया। हमारे साथ देखो पापा की हेलीकॉप्टर भी जुड़ चुके हैं भैया। और देख लो ओनली निशा, टुनटुन, रंजना, बहुत ईशानी खान जी, जबरदस्त मेरे भैया। लेकिन अब इसका आंसर थोड़ा सा आराम से देना। बोले कैसे सर? बोले सर कैसे? पंद्रह परसेंट का यहां पर भी लाभ हो रहा है, बीस परसेंट का यहां पर भी लाभ हो रहा है, दोनों जगह भैया लाभ लाभ है। तो हमने क्या बात बताई थी, दिमाग में रख लेना जितनी बातें बता रहा हूं। बोले सर क्या बात बताई थी, बताओ बताओ। बोले सर थोड़ा सा भूल गए हम बात को। हमने कहा था दोनों जगह लाभ लाभ होगा तो माइनस कर देंगे, ला, एक जगह लाभ और एक जगह हानि हो रही होगी तो हम क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। अच्छा ज्ञानेंद्र जी आज आपका पहला दिन है, कोई बात नहीं। कृष्णा जी मेरे भैया काटोर जी आपका पहला दिन है, कोई बात नहीं, बस हमें मेहनत करनी है। और एक और बात बता रहा हूं आपके लिए, सभी के लिए, यदि आज आपको क्लास अच्छी लगी होगी तो एक बार ऑफलाइन जब जब क्लास ही अपलोड हो जाएगी तो क्लास में कमेंट करके जरूर बताना कि क्लास आपको कैसी लगी। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि उससे मुझे यह पता चलेगा कि आपका सिनेरियो और क्या चाहते हो आप। क्या आप चाहते हो कि मुझे और चैप्टरों को मजबूत करना है, सर आप ये चैप्टर कराइए, मेरा सर ये कमजोर है, आप मुझसे दिल की बात बताना। अच्छा तुम यार मुझे दिल की बात नहीं बताओगे तो किसको दिल की बात बताओगे? किसी पड़ोसी को जाओगे क्या बताने है? क्योंकि सिलेक्शन तो हम मिलके करेंगे ना, हम पढ़ाएंगे और आप पढ़ोगे, और आप जितना जितना कहोगे उससे ज्यादा आपको मैं पढ़ाऊंगा। चलो देखो पंद्रह परसेंट के लाभ पर तो ये प्लस के पंद्रह परसेंट और ये क्या कह रहा है प्लस बीस परसेंट के लाभ पर, ये पंद्रह परसेंट का लाभ और ये बीस परसेंट का लाभ। तो इस बात को समझो और अपने दिमाग में एक बात डाल दो यार, अपने दिमाग में इस बात को डाल लो यार आज कि लाभ लाभ हो रहा है तो माइनस होगा, हानि हानि होगी तब भी माइनस करेंगे। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा पांच परसेंट, और पांच परसेंट नहीं कितना मेरे भैया, कितना मेरे भैया, तो इस पर बेचा जाता है सत्ताईस रुपए अधिक पर, तो पांच परसेंट की वैल्यू सत्ताईस, तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी सत्ताईस बटे पांच, एक की वैल्यू। परसेंटेज निकालना मल्टीप्लाई हंड्रेड, पांच दूनी दस ये जीरो, और ये कितना हो जाएगा दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार और एक पांच, एक जीरो है ही है, पांच सौ चालीस इसका क्या हो जाएगा, सही सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट। बोलो बात समझ आई कि नहीं आई? बोलो हर हर महादेव भैया।
चलो ऐसा सेम क्वेश्चन एक और, और इसका आंसर ना जिनका नहीं आया था उनका भी आंसर आ जाना चाहिए। मैं इस बात को आपसे गारंटी से दे रहा हूं, जिन जिन हमारे दोस्तों का नहीं आया था उनका भी आंसर आ जाना चाहिए। अब मैं कोई एक्सक्यूज नहीं सुनूंगा अब, बस। और आप मेरी बात सुन लेना, आपको लगता होगा ना कि सर चैप्टर वाइज हमें, देखो मेरा यही एक मैं चाहता हूं कि हम एक बार चैप्टर वाइज ढंग से कर लें। जो मेरा मकसद है वो मार्च अप्रैल तक, अप्रैल तक मैं आप सभी को मेरे भैया क्या करा दूं, अप्रैल तक वहां पर मैं अभी आपके सभी चैप्टरों को कंप्लीट करा दूं। फिर चैप्टर को कंप्लीट कराने के बाद आपको फिर वहां से मैं क्या कराऊं, मॉक टेस्ट दो एक महीना अप्रैल मई में, फिर जून में देख लो। मेरा जो मकसद है ये वाला, मैं सोच रहा हूं मार्च के बाद अप्रैल तक, आपको अप्रैल तक ये सभी के सभी अप्रैल तक मेरे भैया कंप्लीट करा दूं, चैप्टर कंप्लीट यहां करा दूं। अप्रैल के बाद मई में, मई में यहां पर मॉक टेस्ट कंप्लीट करा दूं। फिर जून में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन PYQ। फिर इसके बाद जुलाई में तो हमारा एग्जाम है ही है, और जुलाई में फिर हम क्या हो जाएंगे मेरे भैया, यहां पर हमारा क्या हो जाएगा, पेपर क्लियर हो जाएगा। यहां पर चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे। बताओ ये मेरा कैसा आपको लग रहा है थॉट्स? भाई हम यहां सर चैप्टर भी कंप्लीट कर लेंगे अप्रैल तक, फिर मई में मॉक टेस्ट देंगे, मतलब कि हम कितना जान चुके हैं। मॉक टेस्ट मतलब मैं तीस तीस क्वेश्चंस के पच्चीस पच्चीस क्वेश्चंस के लेके आऊंगा। हर दिन में 25 क्वेश्चंस, एक घंटे 25 क्वेश्चन खत्म। हो सकता है दो दो मॉक टेस्ट लगवाऊंगा आपको। मुझे लगेगा कि नहीं मेरे दोस्तों की थोड़ी कमी तैयारी है अभी, जो हमारे ऐसे दोस्त जुड़े हैं पहली बार जिन्होंने टेंथ पास किया होगा और उनका विश्वास है कि यार मनोज शर्मा सर से ही पढ़ेंगे। तो मेरे भैया आप मनोज शर्मा सर से पढ़ो। और आज के मैं बात आपसे इस बात को नोट कर लेना, कहीं कॉपी पर में लेके जल्दी लो, कॉपी पेन में नोट कर लो। जिस दिन एग्जाम दोगे तो आपको मनोज शर्मा सर की क्लास में से ही डिक्टो क्वेश्चंस दिखाई देंगे। 25 में से कम से कम 23 या 24 क्वेश्चंस। एक क्वेश्चंस नहीं कह सकता कि इधर उधर हो जाता है कभी कभी। 23 या 24 क्वेश्चंस आपके नोट्स में से दिखाई देंगे डिक्टो। कभी कभी डिजिट चेंज हो सकती है, कभी 20% की जगह 10% दे सकता है, लेकिन आपको ये नहीं कि नहीं यार ये हमने नोट्स बनाए और यहां से तो क्वेश्चन ही नहीं फंसा, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। ये तो अपने दिमाग से तुम निकाल देना, बट आपको फिर बाद में रिवीजन करना, आप भूल जाते हो, रिवीजन की भी गारंटी इसीलिए मैंने ले ली है, पीवाईक्यू भी मैं ही लगवाऊंगा। तो यार बस आपको करना क्या है ना, बस मेरे साथ जैसे जैसे कहूंगा ना मैं, बस वैसे वैसे आपको मेहनत करते हुए चलनी है। और मेहनत हमेशा रंग लेके आती है। आपको मैं कितना भी कहता रहूं नहीं यार मैं तुम इतना पढ़ा रहा हूं, मैं पढ़ाता रहूंगा, लेकिन तुम जब तक मेहनत नहीं करोगे आपकी बात नहीं बनेगी। कहीं ना कहीं यार आपकी अपनी मजबूती भी तो आपको बनानी है ना यार, मेरे बगैर क्या होगा। हमेशा कहा जाता है ना, ताली एक हाथ से नहीं बजती, दोनों से बजती है। तो बात यही है कि मेहनत तो यार हमेशा आपको करनी है। तो इसका देखो आंसर क्या होगा फटाफट से,
टाइम लगेगा।
देखो मेरे भाई, एक कुकुर 16% लाभ पर बेचा गया, यदि यदि उसे 20 रुपए अधिक मूल्य पर बेचा जाता तो 20% लाभ होता, कुकुर का मूल्य ज्ञात करो। अच्छा देखो मेरे भैया, 16% का लाभ और यहां पर क्या हो रहा है, 20% का लाभ, बस लाभ लाभ दिखाई दिया, दोनों को घटा दो, डिफरेंस ले लो, कितने रुपए, 20 रुपया। देख एक की वैल्यू बीस बटे चार, परसेंटेज निकालना, मल्टीप्लाई हंड्रेड, बीस पंजे सौ, पांच इंटू सौ मेरे भैया कितना हो जाएगा मेरे भैया, ये आ जाएगा 500 रुपए। कितना हो जाएगा, 500 रुपए। 500 आएगा कि नहीं आएगा? अच्छा एक बात, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताना चाह रहा हूं, हम यूट्यूब पर तो आपको पढ़ा ही रहे और यूट्यूब पर तो मैं आपको पढ़ाऊंगा ही फ्री ऑफ कॉस्ट, उसका कोई भी चार्ज नहीं है। लेकिन हमारे दोस्त ये चाहते हैं कि सिर्फ उनका एक उद्देश्य है mts क्लियर करना, और वो चाहते हैं मतलब एक सिस्टमिक तरीका से तैयारी करें, प्रैक्टिस सेट भी दे, सब कुछ दे। तो आपको यहां पर जाना है गूगल पर और यह adda247 डालना है, गवर्नमेंट एग्जाम प्रिपरेशन पर जाना है, यहां पर ऑल कोर्स पर जाना है, और ऑल कोर्स में आपको पता है किस पर जाओगे, ssc, क्योंकि mts ssc के अंदर आता है। अब देख लो यहां पर जैसे ही ssc पर गए तो एक SSC MTS आपको दिखाई दिया, और SSC MTS दिखाई दिया तो आपको इस संकल्प बैच दिखाई दिया, और यहां पर आपको हमारी पूरी टीम दिखाई दे रही है। टीम के साथ साथ में आपको क्या करना है, यहां पर बाय नाउ पर जाना है। 3199 रुपए दिखाई दे रहा, नहीं ये बिल्कुल गलत लिखा हुआ है। यहां पर आपको कूपन कोड डालना है बाई थ्री सेवन वन, बाई तीन सौ इकहत्तर। जैसे ही अप्लाई करोगे तो मात्र और मात्र ये 735 रुपए का मिलेगा। अच्छा, इस बैच के अंदर आपको मिलने वाला क्या क्या है, मैं ये नहीं कह रहा कि आप इसको परचेज करो या इसको लो, मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा। आपको लगता है कि यार 3 महीने में 735 रुपए मैं 4 महीने में दे रही हूं, मार्च भी है, अप्रैल भी है, मई भी है, जून भी है, मतलब 4 महीने में तुम्हें 200 रुपए भी नहीं पड़ रहा है एक महीने का, मतलब तुम्हें 200 रुपए नहीं पड़ रहा है, और दो सौ बटे तीस करोगे तो आपको पता है कि एक दिन का कितना निकल के आ जाएगा, सात तीन इक्कीस, मतलब आपको 7 रुपए भी नहीं पड़ रहा है मेरे भैया एक दिन का। तो आप देख सकते हो इस बात को। तो इसके अंदर क्या क्या मिलेगा, 6 महीने तक रहेगा क्योंकि 6 महीने में हमारा एग्जाम हो जाएगा। इसके अंदर देखो 200 प्लस आवर्स क्लासेस रहेंगी। इसमें देखो ये सभी के सभी इसमें कराया जाएगा, कोर्स कराया जाएगा, पूरा टीचिंग कराई जाएगी मेरे भैया, देख लो जनरल अवेयरनेस कराई जाएगा पूरा मेरे भैया। यहां पर आपके पास सभी की सभी चीजें रहेंगी इसके अंदर। तो आप मेरे भाई देख सकते हो कि आप मेरे भाई आराम से, कि आपको ऐसा नहीं है कि मेरे भैया आपको ये लग रहा है कि मेरे भैया कि नहीं यार हम तो ये कह रहा हूं मैं तो आपसे, यदि आपको लगता है कि हम ऐसे ही क्लियर कर देंगे तो बिल्कुल मत लो इसको। और यदि आप चाहते हो कि नहीं हमें mts क्लियर करना ही करना है तो कूपन कोड लगा लेना बाई थ्री सेवन वन। अच्छा, हमारे दोस्त ऐसे बहुत से होंगे सर हमें तो दिल्ली पुलिस की आगे तैयारी करनी है तो हमें इस कोर्स को लेके हमें तो बेनिफिट नहीं है। कोई बात नहीं, बेनिफिट नहीं है तो दोनों लॉस लॉस है, फिर भी आप माइनस ही करोगे। अब SSC Mahapack एक देख सकते हो, महापैक। महापैक में क्या है कि महापैक पर जैसे ही जाओगे तो ये आपको थोड़ा सा बाय नाउ पर जाएंगे और यहां पर एक कूपन कोड लगाना है बाई थ्री सेवन वन। इसके फायदे क्या हैं अभी आपको बताता हूं। जैसे ही अप्लाई करोगे बाई थ्री सेवन वन पर जाकर तो आपको मेरे भैया यहां पर क्या मिलेगा, देखो यहां पर लाइव क्लास मिलेंगी, टेस्ट सीरीज मिलेंगी, ऑल मॉक वीडियोस मिलेंगे, revision batch, all e books, personal development, spoken English. इसके अंदर आपको सभी के सभी कोर्सेज मिलेंगे, चाहे वो दिल्ली पुलिस हो, चाहे वो mts हो, चाहे वो सीएचएसएल हो, मेरे भैया कोई सा भी हो। यहां पर tier one, tier two, tier three, CPO tier one, tier two, CHSL tier one, tier two, stenographer tier one, MTS tier one, tier two, SSC GD, selection post, Delhi police. अच्छा, mts का हमें बस केवल यही फायदा है कि यहां पर पूरे एक साल के लिए है, यह पूरा एक साल के लिए है और इसमें सभी की सभी वैकेंसी कवर है, चाहे हमारा कोई सा भी टीयर हो। लेकिन हम mts का लेते हैं तो केवल हम mts ही कर पाएंगे। तो मेरे दोस्त, आप मेरे भैया सभी कोर्सेज को देख सकते हो। चाहते हो कि हमें आज ही, क्योंकि मैं mts वाले अपने दोस्तों से यही कहूंगा कि वो आज ही बैच ले ले यदि वो चाहते हैं, क्योंकि यदि आपको पांच दिन बाद लेना सात सौ पैंतीस रुपए खर्च करने, तो फिर भी आपको तो वही बात करनी है ना। और जिनको हमारे दोस्तों को सभी का लेना है तो आज ही अपनी तैयारी को कंप्लीट करा ले, क्योंकि इसमें सीट बिल्कुल लिमिटेड है हमारे mts में। तो आज ही आप अपना मेरे भैया रजिस्ट्रेशन करा के आज ही फिल करा सकते हो और हमारे साथ डेली मिल सकते हो। और चार से पांच तो मैं आपकी मैथ्स की क्लास डेली लूंगा ही लूंगा। और आज की क्लास आपको कैसी लगी एक बार कमेंट बॉक्स में मेरे साथ जरूर बताएंगे, और एक बार ऑफलाइन कमेंट करके भी बताएं कि आज की क्लास, और हां इस बार mts पर, क्योंकि कहा जाता है तूफान में कभी ताश के महल नहीं बनते, तूफान के तूफान में कभी ताश के महल नहीं बनते। और बिगड़े हुए, देखो जब भी कहा जाता है तूफान में कभी ताश के महल नहीं बनते, रोने से कभी बिगड़े मुकद्दर नहीं बनते। दुनिया को जीतने का दम रखे बंदे, क्योंकि एक हार से कभी फकीर नहीं बनते और एक जीत से कभी सिकंदर नहीं बनते। तो मेरे भैया हमेशा ध्यान रखना कि मेहनत को हमेशा करते रहिए। सामने खड़ी मंजिल इंगत से मैं बुलाती है और मेहनत करने वालों के माथे पे तिलक लगाती है। तो इस बार आपको दस्तक बार बार कह रहा है, आपके घर पर आ रहा है mts इस बार पार। तो इस बार हर हमारा एक दोस्त mts की जॉब में लगेगा। और इस बार मैं कह सकता हूं कि आप मैथ्स की तो टेंशन आज से मेरे ऊपर डाल दें, बस मैं जैसे जैसे कह रहा हूं आप प्रैक्टिस करते रहे। प्रैक्टिस के लिए आपको हमेशा के लिए कहूंगा कि प्रैक्टिस आप करते रहिए। चलो आज की क्लास फिर आपको कैसी लगी एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। All the best, thanks, bye bye.